आपत्ति होने पर रिमांड के फैसले को चुनौती देने का अधिकार। HC दिल्ली हाई कोर्ट ने एक आरोपी की ट्रांजिट रिमांड देने के साकेत डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के आदेश को खारिज कर दिया। उसे धोखाधड़ी के एक मामले में मुंबई की एक अदालत के सामने पेश करने के लिए ये रिमांड दी गई थी। याचिकाकर्ता ने हाई कोर्ट में बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका दायर कर अपनी ट्रॉजिट रिमांड के आदेश के अवैध होने का दावा किया था। जस्टिस जसमीत सिंह और जस्टिस विकास महाजन की वैकेशन बेंच ने कहा कि ट्रांजिट रिमांड देते समय निचली अदालत ने याचिकाकर्ता की जमानत याचिका पर विचार नहीं किया, जबकि उसके पास ऐसा करने की पावर थी। बेंच ने आदेश में कहा कि इसलिए साकेत कोर्ट धोखाधड़ी के एक मामले में आरोपी की अपनी ट्रांजिट रिमांड के खिलाफ दायर याचिका पर हाई कोर्ट का निर्देश कोर्ट पहले ही कह चुका है कि यदि रिमांड अवैध हो या पूरी तरह से मैकेनिकल तरीके से पारित की गई हो तो प्रभावित व्यक्ति हिरासत को चुनौती दे सकता है। पुलिस ने याचिका के विरोध में कहा कि हिरासत अवैध नहीं है। ट्रायल कोर्ट ने कानून के मुताबिक यह माना कि जांच अधिकारी उसे न्यायिक अदालत के सामने ले जाएगा, जो उसकी जमानत अर्जी पर फैसला करेगी। याचिकाकर्ता की ओर से कहा गया कि उसे बांद्रा, मुंबई में पुलिस स्टेशन के जांच अधिकारी ने यहां जी के एक पुलिस स्टेशन में अवैध रूप से हिरासत में रखा। मैं साउथ ईस्ट डिस्ट्रिक्ट के मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के 15 जून 2023 को दिए आदेश को रद्द किया जाता है और निर्देश दिया जाता है कि याचिकाकर्ता की जमानत याचिका पर सुनवाई की जाए। बेंच ने रिमांड के आदेश पर आपत्ति होने पर इसे चुनौती देने की व्यवस्था देते हुए कहा कि बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका सुनवाई योग्य है, क्योंकि एक दूसरे मामले में हाई।